Hello friends, welcome to Edu Traino. आप सभी का Edu Traino में एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि हम लोग इस सेशन में पढ़ते हैं tense के बारे में, तो tense के बारे में पिछले वीडियो में हमने देखा था tense होते कितने हैं और जो present tense है इसके भाग देखे थे। साथ ही हमने उसमें अफर्मेटिव जो सेंटेंस हैं उसे बनाने की विधि, साथ ही निगेटिव सेंटेंस जिसे कैसे बनाते हैं इसके बारे में हम लोग डिटेल से चर्चा किए थे। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट के Interrogative Sentence के बारे में। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट के जो Interrogative Sentence होता है उसमें पहचान सेम रहता है, यानी कि जो भी सेंटेंस होंगे तो वाक्य के अंत में क्या आएगा, ता है, ती है, ते हैं, यही सारे शब्द आते हैं। बट इसमें यह होता है, इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है, यानी कि जो भी हमारा रूल होता है उसमें थोड़ा सा चेंज करके जो डू या डज हम लोग पिछले वीडियो में नेगेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट के बाद लगाते थे वो इसमें हम पहले लगाते हैं। यानी कि इसका रूल क्या होता है कि जो भी डू या डज है उसे हम पहले लगाएंगे, फिर लिखेंगे सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही लगाएंगे, फिर लिखेंगे ऑब्जेक्ट। एक ध्यान देने वाली बात यह है कि यदि कर्ता एक वचन है यानी सिंगुलर नंबर के साथ डज का प्रयोग करते हैं तथा बहुवचन के साथ डू का प्रयोग करते हैं। और जब हम इंट्रोगेटिव बनाते हैं तो उस समय इस बात का विशेष ध्यान रखते हैं कि जो हमारा सेंटेंस समाप्त हो वहां लास्ट में हम क्वेश्चन मार्क अवश्य प्रयोग करें। तो कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसा कि पहला एग्जाम्पल है, क्या वह रोज स्कूल जाता है? तो इसकी इंग्लिश बनाएंगे, क्या वह, चूंकि क्वेश्चन से शुरू हो रहा है तो इसलिए हम डज का प्रयोग करेंगे क्वेश्चन स्टार्ट करने के लिए। डज लगा दिए और इसके बाद से वह की इंग्लिश हमने ही लिखा। चूंकि हमने डज इसलिए लगाया है क्योंकि ये सिंगुलर नंबर है, एक वचन करता है, तो इसके साथ हमने डज का प्रयोग किया। Does he go to school daily, क्या वह रोज स्कूल जाता है? अगला एग्जाम्पल है, क्या वे मुझे जानते हैं? क्या वे मुझे जानते हैं, यानी यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट बहुवचन है, यानी इसके साथ हम डू का प्रयोग करेंगे। Do they know me, last में हम क्वेश्चन मार्क अवश्य लगाएंगे। यदि कोई पूछे क्या वे मुझे जानते हैं तो इसकी इंग्लिश क्या होगी, do they know me.
अगला एग्जाम्पल है, क्या आप व्यायाम करते हैं? तो क्या आप व्यायाम करते हैं, तो डू यू टेक एक्सरसाइज. जैसा कि क्लास में हम लोग देखते हैं, अक्सर टीचर कहते हैं क्या आप व्यायाम करते हैं, तो वहाँ पे पर्टिकुलर किसी एक स्टूडेंट की बात नहीं की जाती है, वहाँ सभी लोगों को इंक्लूड किया जाता है, इसलिए वहाँ बहुत सारे लोग हो जाते हैं और वहाँ पे हम डू का प्रयोग करते हैं। अगला है, क्या आप अंग्रेजी जानते हैं? Do you know English. अगली स्लाइड में थोड़ा सा कुछ चेंजेज आते हैं, जैसे कि यदि वाक्य के बीच में क्यों शब्द आता है तो पहले वाई का प्रयोग करते हैं तथा बाद में डू या डज का प्रयोग करते हैं। यानी कि यदि कोई शब्द हमसे बोला जा रहा है, कोई सेंटेंस बोला जा रहा है और उसमें क्यों शब्द आ गया, तो वहाँ पे डू या डज का प्रयोग वाई के बाद होगा। जैसा कि एग्जाम्पल देखेंगे उससे हमें क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल है, बंदर पेड़ पर क्यों चढ़ते हैं? तो यहाँ क्यों शब्द आया है, तो क्यों शब्द की अंग्रेजी हम वाई लिखेंगे, वाई फिर हम लगाएंगे do. Why do the monkeys climb on the tree, यानी बंदर पेड़ पर क्यों चढ़ते हैं, इसकी इंग्लिश हो जाएगी why do the monkeys climb on the tree. Next example है, वह स्कूल क्यों जाता है? तो वह स्कूल क्यों जाता है, यानी हम सबसे पहले क्या लगाएंगे क्यों शब्द के लिए वाई, वाई, और चूंकि वह है इसके लिए हम लगाएंगे does, why does he go to school. अगला है, क्या लड़के मैदान में क्रिकेट खेलते हैं? यानी यहाँ पे क्यों शब्द नहीं आया है तो यहाँ पे हम वाई का प्रयोग नहीं करेंगे। जब हमें क्यों शब्द मिलेगा तभी हम वाई का प्रयोग करेंगे। तो इसे सिंपली बना लेंगे, do the boys play cricket in the field. तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही। यदि वीडियो आपको अच्छे लगते हैं तो वीडियो को अवश्य लाइक करें और अपने वैल्यूएबल कमेंट दें। और यदि कोई क्वेरी हो आपकी तो Edu Traino पे आप इजीली आस्क कर सकते हैं, हमारे जो भी एक्सपर्ट हैं वो उसका जवाब देंगे। साथ ही हम लोगों के साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। थैंक्स।